नमस्कार दोस्तो लीड इंडिया लॉय एसोसेट्स अनि लीला के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह एक बहुत बड़ी समस्या हो गई है लेकिन आखिर सरकार की मनशा क्या है अब क्या होगा दो अलग अलग धर्मों में जो लोग प्यार करते हैं उनके लिए क्या होगा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा इस विध्यक के बारे में भी बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊंगा। यह जबरदस्ती धर्म परिवर्टन कराए जाता है तो उन सब पे कामूनी कारवाही की जाएगी अब यह तो सरकार ने इसलिए किया क्योंकि सरकार का ऐसा सोचना था सरकार को ऐसे मामले आए थे जिसमें यह आरोप लगाए गया था कि किसी लर्की का या लर्के का जबरदस धर्म परिवर्तन कराये गया और धर्म परिवर्तन करा करके शादी के नाम पर धर्म परिवर्तन कराये गया नाबालिक लर्कियों का धर्म परिवर्तन कराये गया और फिर उनको तरह तरह की परतारना की गई ऐसा भी कहा जाता है कि धर्म परिवर्तन इसलिए कराये जाता है श लेकिन सच्चाई क्या है और इसके क्या impact होंगे यह भी जानना जरूरी है। भारत का समविधान जिसमें नागरीकों के मौलिक अधिकार का जिक्र किया गया है। उसमें जो आर्टिकल 25-28 है इसमें कहा गया है कि हर एक व्यक्ति को धार्मिक स्वतंतरता होगी। धार्मिक स्वतंतरता का मतलब है कि राज्य सरकारे किसी भी व्यक्ति के उपर किसी भी धर्म को थोपेंगे नहीं। मतलब यह है कि किसी भी धर्म को मानने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। हर व्यक्ति स्वतंतर हो करके अपने धर्म का निर्वाह कर सकता है। अब ऐसे में एक सवाल उड़ता है कि यदि हर एक व्यक्ति का या मौलिक अधिकार है कि वह अपनी धार में एक स्वतंतरता को बनाए रख सकता है वह जिस धर्म को चाहे वह उसका पालन कर सकता है तो क्या सरकार का भरोसा अब लोगों में या युवाओं में नहीं है अगर वह धर्म परिवर्तन करके विवाह करना चाहता है तो इसमें सरकार को क्या एतराज हो सकता है हलाकि सरकार भी गलत नहीं है सरकार इसलिए गलत नहीं है कि कई ऐसे मामले आए हैं जहाँ पे स्विक्षा से धर्म परिवर्तन के आर में जबर्दस्ती धर्म परिवर्तन कराए गए हैं और उसमें एक कारण विवाह भी रहा है लेकिन दोस्तों इसके लिए सरकार ने जो उपाय ढूडा ओर्डिनेंस के अंदर वो यह कहा कि यदि आपको धर्म परिवर्तन करना है और धर्म परिवर्तन करके शादी करनी है तो आपको कलेक्टर को जो जीले के कलेक्टर होंगे उनको साथ दिन पहले आवेदन देना होगा कुछ आवेदन के बाद से एक फॉर्मेट होगा एक फॉर्म होगा उस फॉर्म को भर करके देना होगा उसके बाद ही आप धर्म परिवर्तन कर सकते हैं लेकिन सवाल यह है कि जहां पे मा और बाप कपल के मा बग तयार ही ना हो शादी के लिए समाज भी तयार में हो इतना हो हमारा समाज है भी नहीं ऐसे में अगर कोई कपल आवेदन देता है कलेक्टर आफिस के अंदर और वहां से अगर किसी भी परकार से उसके धर्म परिवर्तन के सूचना लिक हो जाती है तो इन प्रस्तीतियों में क्या कपल के जानमाल की देख भाल खौन करेगा दोसरे इंपॉर्टेंट बात ये है कि इन साथ दिनों के अंदर अगर कपल के साथ में कुछ घटना घट जाती है लरका और लरकी के साथ में कुछ घटना घटती है या खुद दुखी होकर के वो कुछ ऐसा स्टेप उठा लेते हैं जो उन्हें उठाना नहीं चाहिए तो इन प्रस्तितियों में क्या होगा एक और महत्वपून बात है कि धर्म परिवर्तन करने के लिए तो सरकार ने रोक लगा दिया लेकिन एक हिंदू लरका या एक मुस्लिम लरकी जो बालीग हो चुके हैं अगर वो बिना शादी की किये हुए लिव-इन डिलेशन्शिप में रहने लगते हैं तो क्या होगा ये तमाम ऐसे प्रश्ट हैं जिनका समधान अभी भी किया जाना बाकी है एक और बात मैं कहना चाहता हूँ कि कई लोग ऐसा कर कहते हैं कि हमारे देश में एक एक्ट है इस्पेसल मेरेज एक्ट अगर कोई दो अलग अलग धर्म के लोग जादी के लिए आवेधन करना होगा शादी के लिए आवेधन करेंगे उस बीच में 30 दिन का टाइम मिलेगा तिसवे दिन आप आऊगे उस दिन आप एसदिन आपके शादी का रेजिस्ट्रेशन इस नोटिस से यह होता है कि घर वालों को पता चल जाता है कि आप विवाह करने वाले हैं तो Special Marriage Act में विवाह हो ही नहीं पाता है यदि कपल के घर वाले तैयार ना हो तो यह शादी हो ही नहीं सकती है और जिस जगह पे शादी होती है समाज के कोई भी उग्रवर्ग या उग्रसंस था है इसका विरोध कर सकती है और विरोध करके कपल के जानमाल को खत्रा भी पैदा कर सकती है तो यह Special Marriage Act के द्वारा भी शादी कर पाना दो धर्मों के लोगों के लिए बहुते मुश्किल है ऐसे में मुझे लगता है कि एक तरफा करवाई लगता है कि विध्यक ला करके सरकार के तरफ से जो करवाई किया गया है मुझे ऐसा लगता है कि इसमें अभी भी कई प्रश्नों का समधान ढूंडा जाना बाकी है कई प्रश्नों को के समधान को ढूंड करके एक समग्र तरीके से अगर कोई विध्यक बनाया जाए एक समग्र तरीके से कोई कानून लाया जाए तो वह निश्यत रुप से उस समस्या का हल जरूर करेगा अगर जबरन धर्म परिवर्तन कराये गया हो लेकिन जबरन धर्म परिवर्तन अगर सरकार ऐसा कुछ प्रोविजन कर दे ऐसा कोई document required कर दे कि विवाह से पहले अगर आप विवाह कर रहे हैं धर्म परिवर्तन करके आप विवाह कर रहे हैं तो उस समय आपको ये document भरना जरूरी है और उस document को collector office में जमा कराना जरूरी है अगर आप ऐसा करें तब तो समझ में आता है कि विवाह के बाद ये हो रही है लेकिन विवाह के पहले अगर आप दो महीना पहले ये सब कुछ करते हैं विवाह तो हो नहीं पाएगा बलकि जानमाल को खत्रा भी बहुत होगा तो ये जरूर सोचना चाहिए government को कि इस पे क्या कर सकते हैं एक और महत्वपून सोचना मैं अपने दर्शकों को देना चाहता हूँ कि जो लोग Lead India Law Associates के माध्यम से शादी करने के आश्च लगा रखे हैं और ऐसा सोचते हैं कि हम करा देंगे तो हम लोग भी कानून से बधे हुए हैं कोई भी व्यक्ति जो अंतरधार्मिक हैं अलग-अलग धर्मों के हैं उनके विवाह को कानून के मताबिक अभी हमने भी हम नहीं करा सकते हैं या तो आप Special Marriage Act में कर सकते हैं Special Marriage Act में आपको अपने जहां पे रहते हैं वहीं पे आपको करना होगा दूसरा जो तरीका यह होगा कि आपको कलेक्टर के पास से पर्मिशन लेकर के आना होगा धर्म परिवर्टन के लिए तब हो सकता है फिलाल मैं यही कहूँगा कि चुकि इस पे इतना क्योश है इतना इतना उल्जन है इतना कन्फ्यूजन है कि आप भी अपने शादी के प्लान को अगर आप दो धर्मों के कपल है तो कोई भी गलत कदम मत उठाइए कोई निराशा जनक कदम मत उठाइए आत्मतिया सुसाइट के बारे में मत सोचिए थोड़ा वेट करिए वेट करने के बाद से इस पे और किलियर टी आएगी कर पाएंगे अगर वीडियो अच्छा लगा हो जरूर इसको शेयर सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद